Reality show Bigg Boss season 13 में पार्टिसिपेट करने की रिपोर्ट्स पर फाइनली zareen Khan ने किया रिएक्ट। क्या ज़रीन नहीं बनेंगी bigg boss सीजन 13 का हिस्सा? जहां सुपरस्टार salman khan जल्द ही स्मॉल स्क्रीन पर bigg boss के लेटेस्ट सीजन के साथ लौटने वाले हैं, वहीं ये सुनने में आया था कि इस बार एक्ट्रेस zareen Khan भी इस शो में कंटेस्टेंट बनकर आ सकती हैं। पर अब ज़रीन ने इन सभी रिपोर्ट्स को गलत बता दिया है। ज़रीन ने रिसेंटली अपने एक ट्वीट में कहा, I am amused to hear news articles about me which I'm not aware of myself. The news about me being in Bigg Boss 13 is completely false. और अब आपको मिलवाते हैं singing reality show rising star के सीजन 3 के विनर aftab Singh से, जहां पंजाब के रहने वाले 12 साल के आफ्ताब ने रिसेंटली इस शो के विनर की ट्रॉफी अपने नाम की। वहीं विनर का टाइटल जीतने के बाद आफ्ताब ने zoom से एक्सक्लूसिवली इंटरैक्ट किया और शेयर किया अपना ये एक्सपीरियंस।
सबसे ज़्यादा अच्छा दिन यही था कि ग्रैंड फिनाले में जब मेरे हाथ में ये ट्रॉफ़ी दलजीत सर ने दी, सो मेरा बहुत ही अच्छा था, मेरा मन हुआ था। उनको यकीन ही नहीं हो रहा मेरे घर वालों को कि ये जीत चुका है। सभी मेरे को बोल रहे हैं कि तू भाग क्या, तेरे को देख कैसे स्वागत करते हैं। सभी मेरा इंतज़ार कर रहे हैं मेरे गांव में।